Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं One Nation One Election के बारे में, जो हाल ही में चर्चा में आ गया है। केंद्र सरकार ने One Nation One Election पर एक Committee का गठन किया है। पूर्व राष्ट्रपति Ram Nath Kovind को इस Committee का अध्यक्ष चुना गया है। इसके संबंध में जल्द ही नोटिफिकेशन भी जारी किया जा सकता है। इस मुद्दे को लेकर देश में काफ़ी समय से चर्चा की जा रही है कि देश के सभी चुनाव एक साथ कराए जाएं। सरकार जल्द ही इस पर संसद में बिल भी पेश कर सकती है। इसके लिए सरकार ने 18 सितंबर से 12 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाया है, जिसमें इस मुद्दे पर चर्चा किए जाने की संभावना है। पूर्व राष्ट्रपति Ram Nath Kovind की अध्यक्षता वाली Committee एक देश एक चुनाव के कानूनी पहलुओं पर विचार करेगी, साथ ही इसके संबंध में आम जनता की राय भी लेगी। तो चलिए देखते हैं One Nation One Election होता क्या है। One Nation One Election या एक देश एक चुनाव का मतलब यह है कि पूरे देश में एक साथ loksabha और विधानसभा के चुनाव करवाए जाएंगे। आज़ादी के बाद बहुत समय तक ये दोनों चुनाव एक साथ कराए जाते थे। उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ में loksabha और विधानसभा के चुनाव एक साथ ही कराए गए थे। यह प्रक्रिया ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाई क्योंकि समय से पहले ही कई विधानसभाएं भंग हो गई, जिस कारण इस प्रक्रिया पर सवाल उठने लगे। 1970 में loksabha के भंग होने के बाद देश में एक देश एक चुनाव की परंपरा पूरी तरह से टूट गई। अगर हम बात करें कि One Nation One Election के क्या लाभ हैं, तो एक साथ चुनाव कराने का प्रमुख कारण अलग-अलग चुनाव में होने वाली लागत की कटौती करना है। एक रिपोर्ट के अनुसार 2019 के loksabha चुनाव में 60,000 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। इस राशि में चुनाव लड़ने वाले राजनीतिक दलों द्वारा खर्च किया गया खर्च और चुनाव कराने के लिए भारतीय चुनाव आयोग द्वारा किया गया खर्च शामिल है। इसके अलावा एक साथ मतदान के समर्थकों का तर्क है कि इससे पूरे देश में प्रशासनिक व्यवस्था में दक्षता बढ़ेगी, क्योंकि मतदान के दौरान यह काफ़ी धीमी हो जाती है। विशेष सत्र की घोषणा की बात करें तो एक देश एक चुनाव के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक दोनों सदनों का विशेष सत्र बुलाया है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इस विशेष सत्र के बुलाए जाने की घोषणा की है। यह सत्र भी loksabha का 13वां और राज्यसभा का 261वां सत्र होगा। इसके तहत 5 बैठकें होंगी। अब तक 5 बार संसद का विशेष सत्र बुलाया जा चुका है। 14-15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी के समय पहली बार विशेष सत्र बुलाया गया था। उसके बाद 14-15 अगस्त 1972 को, 9 अगस्त उन्नीस सौ बानवे को और 26 अगस्त से 1 सितंबर उन्नीस सौ एवं 30 जून 2017 को संसद के विशेष सत्र बुलाए जा चुके हैं। अब हम बात करेंगे कि वर्तमान में बुलाए जाने वाला विशेष सत्र किन मुद्दों के लिए बुलाया जा रहा है। पाँच दिन के इस सत्र में One Nation One Election मुद्दे के अलावा महिलाओं के लिए संसद में एक तिहाई अतिरिक्त सीट के मुद्दे पर भी चर्चा की जाने की उम्मीद है। नए संसद भवन में shifting, uniform civil code bill जैसे मुद्दों पर चर्चा की जा सकती है। साथ ही इसमें से कई बिल पेश भी किए जा सकते हैं। संसद का विशेष सत्र संसद की नई बिल्डिंग में आयोजित किया जाएगा। प्रधानमंत्री modi ने 28 मई को इस नए भवन का उद्घाटन किया था। उल्लेखनीय है कि 11 अगस्त को ही संसद का मानसून सत्र समाप्त हो गया था। इस सत्र में विपक्ष सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव भी लाया था, जो ध्वनि मत से गिर गया था। इसके साथ ही आज का हमारे टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.